Hello everyone, welcome back to your open channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं nifty 50 और banknifty में हमें आगे चल के क्या कुछ लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा बात करने वाले हैं दोस्तों आज हमने banknifty में किस तरीके से ट्रेड लिया था और किस तरीके से एक प्रॉफिट बनाया था। एंड इसके अलावा हम बात करने वाले हैं कुछ बेहतरीन स्टॉक्स जिनमें एक अच्छा मोमेंटम हमें देखने को आगे मिल सकता है। तो बने रहिएगा इस वीडियो पे एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं nifty 50 की। nifty 50 आप देख सकते हैं दोस्तों थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होती है, ठीक है। और स्टार्टिंग के ट्रेडिंग सेशन में आपने देखा होगा एक अपना एक लो लगाती है, उसके बाद जो है प्राइस अपने आप को रिवर्स कर देता है एक वी शेप में, ठीक है। उसके बाद प्राइस वापस नीचे जाने की कोशिश करता है, बट होता क्या है वापस से ये जो है ऊपर आ जाता है और ये प्राइस एक्शन बना के एक बहुत ही अच्छा मूवमेंट यहाँ पे जो इसने बना के दिया हुआ है। अगर किसी को प्राइस एक्शन सचमुच में आता होगा तो दोस्तों यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी एंट्री बनती है और अच्छा खासा डिसेंट प्रॉफिट यहाँ पे बनाया जा सकता था। बेसिकली हम जो है nifty 50 में कभी ट्रेड नहीं करते, तो इसलिए आ, मैं सिर्फ एनालिसिस करने के लिए आपको बताता हूँ, क्योंकि मैं इसमें कोई भी ट्रेड लेता नहीं हूँ। बट आपने अगर लिया होगा तो डेफिनेटली इसमें जो है प्रॉफिट गेन किया होगा। उसके बाद सेकंड हाफ में आपने देखा होगा दोस्तों कोई भी मूवमेंट नहीं थी, ठीक है। अब कल के दिन हम देख लेते हैं दोस्तों क्या कुछ प्रोडिक्शन रह सकती है। भाई ये वाली लेवल और ये वाली लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है हमारी। अगर इसी बीच में कहीं पे भी आपको ओपनिंग मिल जाती है, ठीक है, और यहाँ पे सस्टेन होने के बाद इक्कीस पाँच सौ का अगर ऊपर की तरफ ब्रेक कर देती है दोस्तों, वापस से आपको शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल सकती है। क्योंकि इसके पीछे का लॉजिक क्या है वो समझने की कोशिश करो। जो भी सेलर्स या जो भी पुट लेके गए हुए हैं, ठीक है, जो भी शॉर्ट सेलर्स हैं, उन्होंने अपना जो एसएल रखा होगा दोस्तों वो इक्कीस पाँच सौ का एसएल रखा होगा। जैसे ही इस लेवल को ब्रेक करेगी अपर साइड में तो यहाँ पे एसएल हिट होने स्टार्ट होंगे और यहाँ पे एक शॉर्ट कवरिंग वापस से तेज़ी से देखने को आपको मिल सकती है। तो इस पे आप नज़र बना के रख सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों इसके अलावा क्या कंडीशन हमें देखने को मिल सकती है, इसी जगह पे प्राइस ओपन होता है और फिर से ये ब्रेक कर देता है। 15 से 20 मिनट वेट करने के बाद ये वाले लेवल अगर ब्रेक कर देता है तो वापस से अपना जो आज का लो है वो वापस से टेस्ट होने को दिखाई पड़ सकता है। अगर सीधा ही गैप डाउन ओपन होती है दोस्तों फिर यहाँ पे प्राइस एक्शन देखेंगे दोस्तों क्या प्राइस एक्शन बनता है। हो सकता है वापस से ही ऊपर की तरफ आए या हो सकता है प्राइस एक्शन बनाने के बाद एक फिर से एक नया लो बना सकती है। तो इस पे जो है हम नज़र बना के रख सकते हैं। इसके बाद हम बात कर लेते हैं दोस्तों nifty Bank के बारे में। आप देख सकते हैं सीधा ही गैप डाउन यहाँ पे हमें ओपनिंग मिली थी, ठीक है। प्राइस अपने आप को ऊपर लेके जाता है फिर नीचे लेके आता है और प्राइस एक्शन बनाने के बाद दोस्तों यहाँ पे जब निकलता है तो हमारी एक एंट्री बन जाती है, ठीक है। और हमने इस एंट्री में जो यहाँ पे अपने आप को सस्टेन किया है। हालांकि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हमने नहीं की, प्रॉफिट हो रहा था बट नहीं कर पाए हम, ठीक है, क्योंकि वो एक छोटा प्रॉफिट था।
और हमारा जो टारगेट था वो एटलीस्ट यहाँ तक का था, ठीक है। तो होता क्या है, प्राइस वापस अपने आप को नीचे लेके जाता है और यहाँ पे मुझे थोड़ा लॉस हो रहा होता है, ठीक है। लेकिन मेरा जो एसएल था वो ये था, ठीक है। उसके बाद जो है प्राइस वापस घूमता है और यहाँ पे एक अच्छा खासा प्रॉफिट हमें दे के जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जो है अपने आप को एग्जिट कर दिया था, एक ही ट्रेड लिया था पूरे दिन में, इनफ है, बहुत ही अच्छा आज पैसा बना मेरा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों सेकंड हाफ सेशन में भी आप देख सकते हैं एक अच्छा मोमेंटम यहाँ पे हमें बना के दिया हुआ है। आई होप कि आपने किसी ना किसी साइड में एक मोमेंटम तो कम से कम कैच किया होगा। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कल के दिन क्या कुछ प्रोडिक्शन रह सकती है, आगे क्या मोमेंटम हमें देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों ये वाले जो लेवल्स है इन पे आप नज़र बना के रख सकते हैं। अगर इसी जगह के आसपास आपको कहीं पे भी ओपनिंग मिलती है तो वेल एंड गुड, क्योंकि उसके बाद होगा क्या, अगर इस वाले लेवल को ये ब्रेक कर देगा तो हमें एक छोटा सा मोमेंट यहाँ तक देखने को मिल सकता है वापस से, जो कि हमारा 250 पॉइंट्स का रह सकता है, ठीक है। अगर इसी जोन में यहाँ पे ओपन होने के बाद सस्टेन नहीं कर पाता, नीचे ब्रेक करता है, तो फिर से एक नई लो लगा सकता है। एंड अगर सीधा ही गैप डाउन ओपन होता है दोस्तों, फिर तो प्राइस एक्शन बनाने के बाद ही हमें देखना होगा। अगर प्राइस एक्शन बनाने के बाद यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल वगैरह दिखाई पड़े तो हमें देखना होगा वापस से ये हो सकता है यहाँ तक टेस्ट करने आए, ठीक है, फिर एक नया लो लगाए, या हो सकता है सीधा ही गैप अप ओपन हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले और यहाँ पे आने के बाद एक सपोर्ट बनाने के बाद, ठीक है, यहाँ पे कोई डब्लू पैटर्न या कोई भी हैमर कैंडल या कोई भी बुलिश इंगल्फिंग कैंडल टाइप की यहाँ पे बनती है तो उसके बेस पे हम एक ट्रेड ले सकते हैं दोस्तों वापस से intraday हाई तक का। बट ध्यान रखना दोस्तों, ओवरऑल जो मार्केट है अभी डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हो चुकी है, तो कॉल साइड की जो एंट्री है वो आपने लेनी स्मॉल क्वांटिटी में, और जो पुट साइड की एंट्रीज हैं अगर प्राइस एक्शन प्रॉपर बनने के बाद अगर आप लेते हैं तो एक अच्छी क्वांटिटी आप ले सकते हैं। ना दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं उन बेहतरीन स्टॉक्स के बारे में जो हमने आपको स्टडी कराए थे आज से 2-3 महीने पहले और एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम हमें बना के दिया हुआ है। सबसे पहला stock है दोस्तों PCBL। आप देख सकते हैं दोस्तों सितंबर मंथ में मैंने आपको यहाँ पे स्टडी कराया था। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कितना अच्छा मोमेंटम इसने जो बना के दिया हुआ है, 80% का रिटर्न यहाँ पे बना के दिया हुआ है ऑलमोस्ट 4 मंथ्स में। आई होप इससे आपने कुछ ना कुछ लर्निंग ली होगी और आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा। नेक्स्ट ओके दोस्तों वैभव ग्लोबल, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा पैटर्न बनाने के बाद और अपने आप को कंसोलिडेशन किया है यहाँ पे और एक फ्लैग पैटर्न टाइप में यहाँ पे बना हुआ था। मैंने रिसेंटली ही आपको स्टडी कराया था और यहाँ पे जैसी ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिला है दोस्तों, आप देख सकते हैं 11% का ये रिटर्न ऑलरेडी बना के दे चुका है और मोमेंटम आगे भी कंटिन्यू रहने की पूरी पूरी उम्मीद जताई जा सकती है। नेक्स्ट stock है दोस्तों श्री दिग्विजय सीमेंट। रिसेंटली ही आपको स्टडी कराया था इस लेवल के आसपास और आप देख सकते हैं दोस्तों 17% का ऑलरेडी ये जो है रिटर्न बना के दे चुका है। आई होप आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा। And one of the best top performer stock this is the Wockhardt. आप देख सकते हैं दोस्तों इस लेवल के आसपास मैंने स्टडी कराया था नवंबर महीने में और उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों 95% का रिटर्न ऑलरेडी ये बना के दे चुका है, ऑलमोस्ट कैपिटल को जो है डबल कर दिया है।
ना दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट वो स्टॉक्स जिनमें एक अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है, जो स्टडी लायक हैं, जिन पे हम एक फोकस कर सकते हैं, जिनको हम स्टडी कर सकते हैं, ताकि ऐसे पैटर्न आगे जीवन में कभी आपको किसी भी स्टॉक्स में देखने को मिले तो आप उस पर जो है ट्रेड कर सकें। सबसे पहला stock है दोस्तों कामधेनु वेंचर। आप देख सकते हैं एक पोल एंड फ्लैग पैटर्न यहाँ पे बना हुआ है। इसका ब्रेकआउट हमें रिसेंटली ही मिला है। इसने अपने आप को रिटेस्ट भी करने की कोशिश की है, उसके बाद वापस से ये निकलने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे हम जो इसको स्टडी कर सकते हैं, आगे चल के एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। एंड नेक्स्ट stock है दोस्तों एन आई I T. आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें हमने इस जगह के आसपास आपको जो है स्टडी कराया था, उसके बाद इसने जो है 55% का ऑलरेडी रिटर्न दिया हुआ था, बट इसमें जो है दोबारा से हमें एक प्राइस एक्शन यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो आगे चल के फिर से इसमें एक अपसाइड मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। इस प्राइस ने क्या किया, अपने आप को कूल डाउन किया। रिटेस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर ये 130 के लेवल्स को अगर यहाँ पे निकालता है तो वापस से एक अच्छी शॉर्ट कवरिंग हमें देखने को मिल सकती है। तो इस पर भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। एंड दोस्तों last but not the least Apcotex Industries, आप देख सकते हैं इसमें एक बहुत ही अच्छा ट्रायंगल पैटर्न बना हुआ है। प्राइस अपने आप को जो है कंसोलिडेशन करते हुए बिल्कुल नैरो रेंज में लेके आ चुका है। अब यहाँ पे देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। अगर ये सिचुएशन दोस्तों ऊपर की तरफ यहाँ पे ब्रेकआउट हमें मिलता है तो एक सॉलिड रिकवरी हमें देखने को यहाँ पे मिल सकती है, जो कि इस वाले हाई तक का टारगेट हम रख सकते हैं। अगर ये नीचे की तरफ ब्रेकडाउन देती है दोस्तों तो इसको अवॉइड करना है बिल्कुल, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो इसको स्टडी कर सकते हैं। एंड दोस्तों कहना चाहूँगा अगर आप प्राइस एक्शन सीखना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा कोर्स, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।